हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे जीरा राइस और एक palak paneer की सब्ज़ी। palak paneer की सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी होता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही आसान तरीके से बन भी जाता है। तो आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने ग्रुप में। तो देख सकते हैं हमारा राइस भी बहुत ही खिला खिला बना है और जो हम palak paneer बनाए हैं वो भी कितने अच्छे से बना है, देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आया है, बहुत ही टेस्टी बना है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं और बहुत ही कम चीज़ों में हम बहुत ही अच्छा palak paneer का सब्ज़ी बना लेंगे। तो देखते सबसे पहले हम पनीर, palak paneer को बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं पालक को उबाल ली थी, यहाँ पे आधा किलो में पालक ली थी, इसको साफ़ करके अच्छे से धो करके ले लिया था। और यहाँ पे आधा किलो पनीर है और यहाँ पे चार पाँच हरी मिर्ची और थोड़ा सा लहसुन, टमाटर है, यहाँ पे मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी ले लिए हैं और आधा चम्मच जीरा लिए हैं और एक चम्मच काली मिर्ची है। तो चलिए सबसे पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे एक तवा ले लिए हैं, आप चाहो तो कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन तवा में बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा मैं घी डाल दूँगी, आप चाहो तो इसमें तेल या घी किसी चीज़ में भी पनीर को फ्राई कर सकते हैं। तो एक एक करके हम सारे पनीर को फ्राई कर लेते हैं। पनीर को हम धीमी आंच पे पलट पलट के दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से कलर आ गया है पनीर में। अब हम यहाँ पे कढ़ाई बैठाएँगे। अब हम कढ़ाई में चार से पाँच चम्मच तेल ले लिए, थोड़ा सा ज़्यादा तेल लिए जिससे हमारा पनीर, palak paneer बहुत ही अच्छा बनेगा। यहाँ पे दो तेज पत्ता डाल दिए हैं और आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को अच्छे से भून लेते हैं। तो यहाँ पे जीरा भून गया, यहाँ पे साबुत दो लाल मिर्ची भी डाल रही हूँ मैं। इस सबको हम अच्छे से भून लेते हैं। अब भून गए तो यहीं पे हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची, जीरा और काली मिर्ची का जो पेस्ट बनाए थे वो डाल देंगे। अब इसको हम एक बार अच्छे से चला लेते हैं। फ्लेम हम थोड़ा मीडियम कर देंगे और इसको अच्छे से चला लेते हैं। यहीं पे हम डाल देंगे टमाटर। आप चाहो तो टमाटर का पेस्ट भी बना के रख सकते हैं, लेकिन मैं पेस्ट नहीं बना रही हूँ, ऐसे ही छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, ऐसे ही सॉफ्ट हो जाएगा ये। तो इसको चला देते हैं। यहीं पे हम मसाले डाल देंगे। तो यहाँ पे डाल देंगे हम डेढ़ चम्मच नमक है, मतलब स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे।
यहाँ पे मिर्ची पाउडर है ये। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है तो डेढ़ चम्मच वो भी डाली हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप गरम मसाला रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला भी रख सकते हैं। अब इसको हम ढक करके मीडियम मीडियम आंच पे अच्छे से हम इसको दो से तीन मिनट तक मसाले को बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गया है फ्रेंड्स तो देख सकते हैं हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। अब हमारा टमाटर भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है फ्रेंड्स तो इसको हम थोड़ा सा मैश कर देंगे इसी करछी से। बहुत ही जल्दी सॉफ्ट भी हो जाता है, बीस से तीस सेकेंड लगेगा थोड़ा सा मैश करने में। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैश हो गया है टमाटर और ग्रेवी कितना अच्छा बना है। यहीं पे हम डाल देंगे जो पालक उबाल करके लिए थे वो डाल देंगे। इसको हम मिक्सी में रख करके पीस लिए थे। अब हम पालक को मसाले में मिक्स करते हुए दो मिनट तक बहुत ही अच्छे से भून लेंगे, जिससे बहुत ही अच्छे से भुन जाएगा। देख सकते हैं ये इतना अच्छा लग रहा है पालक रखने के बाद हरा हरा सा। और सेहत के लिए पालक बहुत ही अच्छा होता है तो आप लोग ऐसे बना करके रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। बीच बीच में मैं चलाती रही हूँ, एक मिनट के लिए मैं ढक ढक के इसको अच्छे से भून ली हूँ। देख सकते हैं कितने अच्छे से तेल सेपरेट होने लगा मतलब हमारा जो पालक और मसाला था वो बहुत ही अच्छे से मिक्स भी हो गया और बहुत ही अच्छे से पक भी गया है। यहीं पे हम पानी डाल देंगे तो आपको किस हिसाब से ग्रेवी चाहिए उस अनुसार आप पानी डालिए। तो मैं ना ज़्यादा पतला बनाऊँगी, ना ज़्यादा गाढ़ा मीडियम बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी पानी डाली हूँ। अब इसको ढक देते हैं और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक उबाल आ चुका है। एक बार चेक कर लेते हैं हमारा ग्रेवी कैसा है। तो अभी थोड़ा सा पतला ही लग रहा है तो इसको हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो फिर चेक कर लेते देख सकते हैं कितने अच्छे से उबाल भी आ गया, बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है। यहीं पे हम डाल देंगे अब पनीर जो हम फ्राई किए थे। यहाँ पे हम सारा पनीर डाल दिए हैं, अब इसको एक बार चला लेते हैं।
अब हम पनीर रख करके इसको अच्छे से चला देते हैं, इसको ढक देते हैं और एक मिनट के लिए हम इसको मीडियम आंच पे थोड़ा सा पकने देंगे। यहाँ पे एक मिनट हो गया है। अब हमारा सब्ज़ी बन करके रेडी है। आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा हरी, हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारा palak paneer बन करके रेडी है। अब हम बना लेंगे जीरा राइस। इसको हम साइड में रख देते हैं। तो हम कुकर में चार चम्मच घी रख लिए हैं। ये बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहीं पे हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। अगर आपके पास तेज़ पत्ता हो तो तेज़ पत्ता भी डाल सकते हैं इसमें। और एक इलायची डाल दी हूँ छोटी वाली। और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। और सात आठ काली मिर्ची डाल दिए हैं। आपके पास अगर लौंग हो तो दो चार लौंग भी डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है उससे। अब ये अच्छे से भून गया है तो यहीं पे हम दो गिलास चावल लिए हैं। इसको पहले ही पानी में अच्छे से साफ़ करके दस मिनट के लिए छोड़ दिए थे। अब इसमें रख देंगे, इसमें बिल्कुल भी पानी अभी ऐड नहीं करेंगे। अब इसको एक बार चला लेते हैं। इसको बीस से तीस मिनट तक हम चावल को चलाते रहेंगे, जिससे जो घी है वो सारे चावल में फैल जाएगा अच्छे से, तो चिपकेगा एक भी चावल नहीं और बहुत ही अच्छा हमारा पुलाव बन करके रेडी होगा। तो अब हम यहीं पे पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं दो गिलास इसी गिलास से चावल ली थी, तो इसी गिलास से हम पानी डालेंगे तीन गिलास, मतलब एक गिलास चावल पे डेढ़ गिलास पानी डालना है। डेढ़ गिलास से ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि जो जीरा राइस है वो गीला हो जाएगा और बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं बनेगा। तो यहाँ पे तीन गिलास पानी रख चुकी हूँ। तो अब मैं कुकर का ढक्कन लगा लूँगी और दो सीटी इसमें लगाना है। तो अच्छे से चावल को चारों तरफ़ से हम मिक्स कर लिए हैं। अब इसका ढक्कन लगा देते हैं और दो सीटी तक वेट करते हैं। दो सीटी लग गया था तो यहीं पे प्रेशर कुकर ठंडा हो गया था, तो हम चावल को खोल करके दिखा रहे कितना अच्छा हमारा चावल भी बन गया। तो आप लोगों को जीरा राइस और palak paneer की रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइए।